Hey guys, welcome to SM vlog. आज हम आपके लिए लाए हैं YouTube cake recipe. लग रहा है ना टेम्पटिंग, तो वीडियो पूरा देखिए। एक कप चीनी ले लिया है हमने, उसमें एक कप मिल्क डाल दिए, उसमें हम 60 ग्राम बटर या ऑयल डाल देंगे। एक टेबलस्पून मैंने आलमंड एसेंस डाल दिया है, आप चाहे तो वनीला एसेंस भी डाल सकते हैं। मैंने ये वाला, आप देख सकते हैं, ये वाला आलमंड एसेंस यूज़ किया, ये हार्वेज कंपनी से आता है। वन एंड हाफ कप मैदा लिया है, ये मैदा मैं पूरा दे दूँगा। फिर 1.5 टेबलस्पून कोको पाउडर ले लिया है हमने। नॉर्मल वाला लीजिएगा, डस्ट प्रोसेस्ड वाला मत यूज़ करेंगे। एक टेबलस्पून हमने रेड फूड कलर डाल दिया है ताकि वो YouTube कलर आए। उसके बाद हमने 1.5 टेबलस्पून बेकिंग पाउडर डाल दिया है। उसके बाद हाफ टेबलस्पून बेकिंग सोडा डाल दिया है। उसमें हमने विनेगर डाला है, उससे cake सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनेगा। ये cake को हमने एक बर्तन में दे दिया है जिसको हमने पहले से ही ग्रीस करके रखा था ऑयल और मैदा से। एक बड़ा पतीले के अंदर मैंने स्टैंड के ऊपर उसको बिठाया और ये ग्लास कवर से ढक, ढक कर रखा है ताकि आपको दिखा सके अंदर कैसे cake फूल रहा है और कैसे हो रहा है। तो ये थर्टी मिनट बाद आप देख सकते हैं बीच से cake शायद cake कच्चा है पर साइड से हो गया तो हम आपको खोल के दिखा सकते हैं। ये देखिए, ये cake और फूलेगा, ये बहुत फूल चुका है। ये जो बर्तन लिया था उसका हाफ हो चुका है। दस मिनट बाद, मतलब टोटल फोर्टी मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि cake कैसे फूल गया है। वो ढक्कन उठाने की वजह से वो बीच में थोड़ा वैसा हो गया, पर आप जब क्रीम से कोट करेंगे तब कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ये मैं आपको दिखा रहा हूँ कि इसके अंदर ये नहीं है, मतलब कच्चापन नहीं है। ये आप स्टिक से चेक कर सकते हैं। मैं एक टूथपिक से चेक कर रहा था, आप चाहे तो कोई फोक या चम्मच के पीछे से भी आप चेक कर सकते हैं। ये हाफ कप मैंने ले लिया है व्हिप्ड क्रीम, जिसमें मैंने एक टेबलस्पून रेड फूड कलर डाला है। आप चाहे तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं।
तो ये रहा cake. ये जो रिबन देख सकते हैं ये मैंने पेपर से बनाया है। ये जो बीच का जो ट्रायंगल है ये मैंने वाइट चॉकलेट को कट करके बनाया है और साइड में वाइट चॉकलेट है। नीचे मैंने क्रीम लगा के उसके ऊपर वाइट चॉकलेट स्प्रेड कर दिया है। और ये जो आप देख सकते हैं लाल लाल कलर का ये cake क्रम्स है। cake को स्क्वायर काटने के बाद जो साइड्स का जो बच गया था मैंने वो डाल दिया है इसमें। मैंने cake दो लेयर का मीन्स नीचे और एक लेयर है, वैसा वाला cake बनाया है। तो ये YouTube का सिक्सटीन birthday है तो मैंने सिक्सटीन और हैप्पी birthday घर में ही बनाया था। तो happy birthday YouTube, happy birthday YouTube, happy birthday YouTube, happy birthday YouTube. हम चाहे कि YouTube नंबर वन ऐप बने।